हेलो स्टूडेंट्स, बेटा आज हम इस वीडियो के अंदर स्टडी करेंगे एल्काइंस के बारे में। एज you know that बेटा, जो हमारे पास एल्काइंस होते हैं, it is a part of unsaturated hydrocarbon. किसका पार्ट होते हैं ये? हमारे पास अनसैचुरेटेड Hydrocarbons का पार्ट होते हैं, अनसैचुरेटेड Hydrocarbons. ठीक है बेटा, विद इनके अंदर क्या होता है, जब हम बात करते हैं तो ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं। इनके अंदर क्या होता है? ट्रिपल बॉन्ड, यानी कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है। ठीक है बेटा, अब जब हम इसकी बात करते हैं कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है, तो ये जो कार्बन ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन होते हैं ये हमारे पास कैसे होते हैं बेटा? एसपी हाइब्रिडाइज्ड होते हैं। कैसे होते हैं? एसपी हाइब्रिडाइज्ड कार्बन होते हैं। इस ट्रिपल बॉन्ड के अंदर दो हमारे पास पाई बॉन्ड होते हैं और one is sigma bond, two pi bonds and one sigma bond. और इनके बीच का जो बॉन्ड एंगल होता है that is of 180 degree, यानी ये जो शेप होती है हमारे पास कैसी होती है? लीनियर। कैसी शेप होती है बेटा इनकी? लीनियर शेप होती है ट्रिपल बॉन्ड के अंदर। और ट्रिपल बॉन्ड में जो बॉन्ड लेंथ होती है ये हमारे पास होती है 120 पिकोमीटर की। ठीक है बेटा, बॉन्ड लेंथ कितने की होती है हमारे पास? 120 पिकोमीटर। तो ये तो हमारे पास है जनरल इंफॉर्मेशन अबाउट एल्काइंस। ठीक है बेटा, अब हम बात करते हैं एल्काइंस के अंदर इनका जो जनरल फॉर्मूला होता है एल्काइंस का, the general formula of alkynes, ये आपने टेंथ क्लास में पढ़ा था, that is C N H two N. क्या होता है बेटा इसके अंदर जब हम बात करते हैं C N H two N minus two, this is the general formula of alkyne, C N H two N minus two. ठीक है बेटा, तो हम जब बात करते हैं, अभी तक आपने देख, जब हम, अ, अभी तक देखा आपने कि हमने जनरल इंट्रोडक्शन की बात करी और आपने एल्काइंस में, अब हम इसको डिस्टिंग्विश कर रहे हैं। एल्काइंस एक्चुअल में हमारे पास दो टाइप्स के होते हैं, one is of terminal and another is non terminal. Terminal alkynes and non terminal alkynes, यानी एल्काइंस हमारे पास दो टाइप्स के हो गए। उससे पहले, इनको पढ़ने से पहले हम बात करते हैं जो एल्काइंस के अंदर फर्स्ट मेंबर होता है, आप भी जानते हो फर्स्ट मेंबर कौन होता है इसका, When n is equal to two, इसमें टू पुट कर दीजिए, क्या आएगा आपके पास? सी टू एच टू, यानी C H triple bond C H and दो कार्बन हो गए। टू कार्बन के लिए आप भी जानते हो बेटा यूज करते हैं हम इथ, और दोनों ही कार्बन के बीच में क्या है? ट्रिपल बॉन्ड, और ट्रिपल बॉन्ड के लिए क्या आता है? वाई एन। और as it does not contain any functional group तो इसके लिए कोई नहीं आता, तो ई एज इट इज आ जाता है। ठीक है, तो फर्स्ट मेंबर इज इथाइन। ठीक है बेटा, अब हम वापस आते हैं टाइप्स ऑफ एल्काइंस। तो हमने बात की थी एल्काइंस हमारे पास दो टाइप्स के होते हैं, एक टर्मिनल और एक नॉन टर्मिनल। जब हम टर्मिनल एल्काइंस की बात करते हैं तो टर्मिनल एल्काइंस का मतलब ये होता है कि जब हमारे पास ट्रिपल बॉन्ड कहां पे हो, triple bond present at the end of the chain, at the end of the carbon chain, या सिंपल हम बात करते हैं पेरेंट चेन के एंड पे होता है, तो वो हमारे पास कहलाते हैं टर्मिनल। और second one is non terminal, यानी जो कहां पे होते हैं, एंड पे नहीं होते, in between, in between the chain, तो वो हमारे पास कहलाते हैं नॉन टर्मिनल। अब देखिए सबसे पहले हम टर्मिनल का एग्जाम्पल लेते हैं। C H three C H two C triple bond C H. देख लो बेटा ये हमें एंड पे मिला। इसका नाम क्या हो गया हमारे पास, ब्यूट वन आइन। तो ये हमारे पास हो गया टाइप किसका, टर्मिनल एल्कीन्स का। और non terminal C H three C triple bond C C H three but two yne, और ये हमारे पास हो गया नॉन टर्मिनल एल्काइंस। ये हमारे पास दो टाइप्स के होते हैं। अब थर्ड वन बात करते हैं, इसको थोड़ी देर के लिए स्किप कर देते हैं। अब वापस आते हैं। अब हम बात करते हैं हमारे पास जो Hydrocarbons होते हैं, अभी तक हमने स्टडी करे थ्री टाइप्स के होते हैं। एक हमारे पास होता है alkane, second one is alkene and third one is alkyne. तो ये हमारे पास थ्री टाइप्स के हमने पढ़े हाइड्रोकार्बन। तो ये हमारे पास ये हमारे पास सैचुरेटेड Hydrocarbons होता है और ये दोनों के दोनों अनसैचुरेटेड। जब हमारे पास कार्बन कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड होता है। When the Single bond exist between carbon carbon then it is known as ene. किससे रिप्रेजेंट होता है बेटा? एन से। और यहाँ पे इस कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, दैट इज सिग्मा बॉन्ड। और ये वाला जो हमारे पास सिंगल बॉन्डेड कार्बन होता है ये sp3 हाइब्रिडाइज्ड होता है। कैसे हाइब्रिडाइज्ड होता है? sp3 हाइब्रिडाइज्ड। ठीक है बेटा, तो इसके अंदर हमारे पास 25% एस कैरेक्टर होता है, 25% एस कैरेक्टर। अब बात करते हैं ईन की। ईन का मतलब ये हो गया बेटा कि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, कितने बॉन्ड? डबल बॉन्ड हमारे पास एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, इसमें एक सिग्मा बॉन्ड होता है और एक पाई बॉन्ड, और जो डबल बॉन्डेड कार्बन होता है ये हमारे पास sp2 हाइब्रिडाइज्ड होता है। कैसा होता है? sp2 हाइब्रिडाइज्ड. और जो हमारे पास sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन होता है बेटा, तो ध्यान से सुनिए, इसके अंदर एस कैरेक्टर हमारे पास कितना हो, देखो एक एस हो गया और पी कितने हो गए? 2। टोटल मिला के हमारे पास कितने ऑर्बिटल हुए? 3 ऑर्बिटल्स हो गए। इसी वजह से जब 100 से डिवाइड करते हैं तो कितना आता है हमारे पास? 33.3%, यानी 33% इसके अंदर एस कैरेक्टर हो गया। ठीक है बेटा, अब आइन की बात करते हैं। आइन का मतलब क्या हो गया? कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड। और इसके पहले इसके लिए हम डिस्कस कर चुके हैं कि इसके अंदर 2 पाई बॉन्ड्स होते हैं और एक सिग्मा बॉन्ड होता है ट्रिपल बॉन्ड के अंदर। और जो ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन होते हैं ये हमारे पास sp हाइब्रिडाइज्ड होते हैं। ठीक है बेटा, कैसे होते हैं? sp हाइब्रिडाइज्ड कार्बन होते हैं इसके अंदर। और इसके अंदर हमारे पास 50% एस कैरेक्टर होता है। कितने परसेंट? 50% एस कैरेक्टर। हाँ जी बेटा, तो इसके अंदर 50% एस कैरेक्टर हो गया। अब हम ये बात करते हैं हायर द एस कैरेक्टर, जिनके अंदर, जिस हाइब्रिड कार्बन के अंदर या जिस मॉलिक्यूल के अंदर एस कैरेक्टर सबसे ज्यादा होता है वो उतना ही ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। More the electronegative in nature, वो उतना ही ज़्यादा क्या होता है बेटा? इलेक्ट्रोनेगेटिव इन नेचर। और जो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है नेचर में वो उतना ही ज़्यादा क्या होता है? एसिडिक इन नेचर। वो उतना ही ज़्यादा क्या हो गया? एसिडिक। और अब हम बात करते हैं तो इन तीनों में से एल्कीन, एल्केन और एल्काइन में से जब हम इनके एसिडिक कैरेक्टर की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? एसिडिक कैरेक्टर। तो इन तीनों में से सबसे ज्यादा एसिडिक हमारे पास होता है alkyne. Why? Because it contain 50% S character. फिर हमारे पास होता है एल्कीन, क्योंकि इसके अंदर कितने होता है? 33.3% एस कैरेक्टर। और सबसे कम एसिडिक होता है हमारे पास एल्केन्स। ठीक है बेटा, अब एल्कीन के भी हमने कहा दो टाइप्स होते हैं, हमारे पास एक होता है टर्मिनल Alkynes, ओ सॉरी एल्काइन की बात कर रहे थे हम, तो हमारे पास दो टाइप्स के Alkynes होते हैं, एक होता है टर्मिनल एल्काइन और एक होता है नॉन टर्मिनल। तो इन दोनों में से भी हमारे पास जो टर्मिनल Alkynes होते हैं ये ज़्यादा एसिडिक करेक्टर शो करते हैं। ठीक है बेटा, ये क्या करते हैं, ज़्यादा एसिडिक करेक्टर शो करते हैं, और क्योंकि ये जल्दी जल्दी ये वाला हाइड्रोजन क्या करते हैं, रिलीज कर देते हैं। ठीक है बेटा, तो जितने भी हमारे पास टर्मिनल Alkynes होते हैं R C triple bond H, जब इनको मेटल्स के साथ रिएक्ट करा जाता है, आपने टेंथ क्लास में एक रिएक्शन पढ़ी थी, acid plus metal gives salt plus hydrogen gas. तो उसी रिएक्शन के साथ हम इसको कंपैरिजन कराते हैं। तो जितने भी हमारे पास टर्मिनल Alkynes होते हैं, जब इसको सोडियम मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं तो हमारे पास मिलता है बेटा R C triple bond C negative N A positive. तो ये हमारे पास सोल्ट मिलता है, साथ में इसमें से रिलीज होती है एच टू गैस। तो दिस रिएक्शन शोज that कि टर्मिनल Alkynes जो होते हैं ये हमारे पास किस टाइप के हो गए, एसिडिक इन नेचर। ठीक है बेटा, ये कैसे हो जाते हैं हमारे पास एसिडिक इन नेचर। बैलेंस कर दीजिए, ये लीजिए, ये बैलेंस हो गई रिएक्शन। ठीक है, जबकि यहाँ पे इन नॉन टर्मिनल के पास जब हम बात करते हैं, नॉन टर्मिनल Alkynes के पास कोई हाइड्रोजन नहीं होता, और जबकि ये हमारे पास कौन से ग्रुप्स होते हैं, ये हमारे पास इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है, और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप आप भी जानते हो क्या करता है, एसिडिक करेक्टर को कम करते हैं। तो एज, एज अ रिजल्ट जब हम इन दोनों के एसिडिक करेक्टर की बात करते हैं तो terminal alkynes are more acidic than non terminal alkynes. तो ये हमारे पास हो गया। तो इतना डिस्कशन हमारा हुआ, तो ये तो जनरल इंफॉर्मेशन थी। अब इसके बाद हम बात करते हैं इसमें कौन-कौन सी आइसोमेरिज्म आती है। देखो आईयूपीएसी हम पहले ही पढ़ चुके हैं लास्ट चैप्टर में, some basic concept of organic chemistry के अंदर। अब हम आगे कंटिन्यू करते हैं, इसके अंदर कौन-कौन सी आइसोमेरिज्म टेक प्लेस करती है। आइसोमेरिज्म इन Alkynes, इसमें टोटल मिला के बेटा हमारे पास जो आइसोमेरिज्म होती है वो चार टाइप्स की होती है। कौन-कौन सी, जिसमें से सबसे पहले हमारी होती है चेन आइसोमेरिज्म। एक एक एग्जांपल लेके जल्दी जल्दी मैं इनको एक्सप्लेन करता हूं बेटा।
Chain isomerism. For example C five H eight, C five H eight हो गया, तो ये हमारे पास बना C H three C H two. तो मैं पहले आपको जनरल बता देता हूँ कौन कौन सी आइसोमेरिज्म ये टेक प्लेस होती है इसके अंदर। तो इसके अंदर हमारे पास सबसे पहले हमने कहा चेन आइसोमेरिज्म होती है जो हमारे सिलेबस में है, दूसरी position isomerism, third functional isomerism, और लास्ट जो हमारे सिलेबस में नहीं है बट इंपॉर्टेंट है, fourth one is ring chain isomerism. तो ये फोर टाइप्स के आइसोमेरिज्म इसमें टेक प्लेस करती हैं। तो इन चारों को हम इसी के एग्जांपल्स के थ्रू एक्सप्लेन करते हैं। तो सबसे पहले हम चेन आइसोमेरिज्म की बात करते हैं। C H three, C H two, C H two, C triple bond C H, ठीक है बेटा। तो देखिए पेंट वन आइन। तो चेन आइसोमेरिज्म में आपकी फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन चेंज नहीं होनी चाहिए, ये याद रखना। फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन अभी क्या है, फर्स्ट, तो फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन को कम सेम रखते हुए आपको चेन को कम करना है। अभी आपकी जो चेन है वो पाँच कार्बन की है, जो नेक्स्ट कार्बन की चेन बनेगी वो आपकी चार की बनेगी, one two three and four. Triple bond की पोजीशन चेंज नहीं होनी चाहिए, ठीक है बेटा। आप देखिए, और जब भी हम बनाते हैं तो कभी भी टर्मिनल कार्बन्स के ऊपर वो ब्रांचिंग को एग्जिस्ट नहीं कराते। हमेशा जो बीच के कार्बन्स होते हैं यानी मिडिल कार्बन्स होते हैं, सेंटर्स के कार्बन्स होते हैं मिडिल वाले, उन पे अटैच कराते हैं, टर्मिनल पे कभी नहीं कराते। देखिए तो हमारे पास दो कार्बन बचे, ये दोनों, तो इस पे तो अटैच हो ही नहीं सकता इस कार्बन पे, क्योंकि ये जो कार्बन है ये पहले से इनके चार बॉन्ड कंप्लीट हो गए, और कार्बन की आप भी जानते हो टेट्रावेलेंसी होती है, तो चार वैलेंसी कंप्लीट हो गई, तो सिर्फ हमारे पास एक ही कार्बन बचा है, दिस वन। तो ये C H and this one is C H three. तो हमारे पास बना थ्री मिथाइल, इसका नाम हो गया one two three and four. Priority देंगे ट्रिपल बॉन्ड को, तो थ्री मिथाइल ब्यूट वन आइन, ठीक है बेटा। तो ये तो हमारे हो गए पोजीशन, इससे छोटी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? देखिए यदि हम तीन कार्बन की चेन करते हैं वन टू एंड थ्री, ठीक है, तो अभी हमने बात करी तो टर्मिनल पे तो हम लगा ही नहीं सकते, तो ये सी एच थ्री। अब आपको दो कार्बन लगाने हैं, तो हम टर्मिनल कार्बन्स पे तो एग्जिस्ट करा ही नहीं सकते, ना इस कार्बन पे लगा सकते ना इस कार्बन पे, बट सेंटर वाले कार्बन की क्या हो गई, वैलेंसी कंप्लीट हो गई, तो कहाँ लगाए? तो इसलिए बेटा इसका और ज़्यादा चेन आइसोमर्स नहीं बन सकते। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं Position isomerism. As you all know that position isomerism में हम फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन को क्या करते हैं, चेंज करते हैं, विदाउट चेंजिंग द, ध्यान से सुना, without changing the carbon chain. ठीक है बेटा, इसी का एग्जांपल लेते हैं। C H three C H two C H two C triple bond C H, one two three four one five. तो ये आपके पास क्या बन गया, पेंट वन आइन। नेक्स्ट इसको शिफ्ट कर दीजिए सेकंड कार्बन पे, C H three C H two C triple bond C and C H three. तो number of carbon atom and hydrogen atom will remain same. तो ये आपके पास कहलाएगा पेंट टू आइन। अब एक और बार शिफ्ट कराओगे तो जब वन मोर टाइम शिफ्ट कराते हैं बेटा तो ध्यान से सुन, देखिए one two three four five, one two three four five. अब देखिए आपने यहां से सबसे पहले इस वाले कार्बन के, इस कार्बन के बीच में था, फिर इस कार्बन के बीच में, अब यहां पे आप इसको शिफ्ट करा रहे हो तो वन, वन देखिए वन, क्योंकि प्रायोरिटी इसको देनी है टू, तो देखिए सेकंड नंबर पे आएगा, तो ये वाला स्ट्रक्चर और ये वाला स्ट्रक्चर क्या हो गया सेम, इसलिए इसके दो ही आइसोमर्स बनते हैं, पोजीशन आइसोमर्स। ठीक है बेटा, अब हमारे पास आता है नेक्स्ट। ठीक है बेटा, तो ये हमारे पास क्या हो गया, इसकी पोजीशन आइसोमर्स। अब इन दोनों के लिए देखिए सबसे पहला था हमारे पास चेन आइसोमेरिज्म, अब दूसरा क्या है बेटा, इसके अंदर ही हम क्या करें, इसकी फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन चेंज करके इसमें चेन आइसोमर्स बना दे, जो दोनों ही पोजीशंस करें। तो देखिए जब हमसे पूछा जाता है कि टोटल आइसोमर्स कितने बनेंगे इसके, तो ध्यान से देखिए, तो वन टू एंड थ्री, ये थ्री बनेंगे। अब फोर्थ देखिए बेटा क्या बन सकता है इसके अंदर हमारे पास, हाँ जी बेटा कितने बन सकते हैं देखिए, तो आप लोग देखिए वन हो गया, ये टू और ये थ्री आइसोमर्स हमारे पास बन गए। अब आप कहोगे सर क्या इसमें चेन आइसोमर बन सकता है इसका, चेक करते हैं हम। देखिए वन टू थ्री एंड फोर, आपने सेकंड पोजीशन इसकी मेंटेन रखी, देखो वन टू थ्री फोर, और मैंने आपको कहा था कि टर्मिनल पे आपको लगाने नहीं है, ब्रांचिंग यहाँ पे नहीं लगा सकते, तो इन दोनों कार्बन पे लगा सकते हो, बट इनकी पहले से वैलेंसी पूरी है, तो इसकी आपकी चेन आइसोमर इसलिए नहीं बन सकता इसका विद चेंजिंग द पोजीशन। तो जब आप ये करते हो बेटा chain position chain and position isomers बनाते हो, तो इसमें हर पॉसिबिलिटीज हम लेके चलते हैं। ठीक है, तो ये है हमारे पास। नेक्स्ट हमारे पास बनता है कौन सा है, फंक्शनल आइसोमेरिज्म। जब हम फंक्शनल आइसोमेरिज्म की बात करते हैं तो इसमें हम फंक्शनल ग्रुप ही चेंज कर देते हैं। तो ध्यान से सुनना बेटा, जो एल्काइन होता है, ध्यान से देखिए, जो हमारे पास Alkynes होते हैं ये चेंज होते हैं हमारे पास टू डबल बॉन्ड्स में, यानी वन एल्काइन हमें टू डबल बॉन्ड्स देते हैं, यानी किसी भी कार्बन चेन के अंदर टू डबल बॉन्ड को प्रेजेंट कर देते हैं। ठीक है बेटा, फॉर एग्जांपल, जैसे एग्जांपल ले लिया हमने सी फोर, ठीक है बेटा, सी फोर एच सिक्स, ये हमारे पास एग्जांपल है। तो क्या बना, C H three C H two C triple bond C H, ठीक है बेटा। और यदि मैं इसका चेन आइसोम जब हम बन-, बनाते हैं पोजीशन आइसोमेरिज्म, तो चेन तो बनेगा ही नहीं, पहली बात हम बात करते हैं चेन नहीं बनेगा इसका, ठीक है बेटा। तो इसका पोजीशन आइसोमेर्स, ये इसकी पोजीशन आइसोमेरिज्म है जिसमें हम फंक्शनल ग्रुप की पोजीशन चेंज कर रहे हैं। तो क्या बन सकता है, C H triple bond C और ये सी एच थ्री, इस टाइप से बेटा। तो ये तो पोजीशन आइसोमेरिज्म हो गया। अब हमें बनाना है फंक्शनल आइसोमेरिज्म। तो फंक्शनल आइसोमेरिज्म कैसे बनाएँ, देखिए, तो वन, तो मैंने कहा दो डबल बॉन्ड आ जाएँगे, यानी दो एल्कीन आ जाएँगे इसके अंदर। तो देखिए C H two C H C H double bond C H two, देखिए number of carbon atom one two three four, one two three and four, hydrogen two and three, two and three, तो टोटल से हो गए सिक्स। तो इस टाइप से बेटा देखिए ये हमारे पास ट्रिपल बॉन्ड किसमें कन्वर्ट हो गया, टू डबल बॉन्ड्स में। तो ये हमारे पास बना ब्यूट वन एंड थ्री डाइन, और एक और हमारे पास बन सकता है C H two C triple bond, oh sorry double bond C, ठीक है बेटा, C H two double bond C double bond C H and C H three. तो ये हमारे पास बन जाएगा ब्यूट वन टू डाइइन। तो इस टाइप से ये हमारे पास फंक्शनल आइसोमेरिज्म में चेंज हुआ, जिसमें एक ट्रिपल बॉन्ड किसमें चेंज होता है, टू डबल बॉन्ड्स में चेंज हो जाता है। और नेक्स्ट हमारे पास होता है रिंग चेन आइसोमेरिज्म में, ठीक है बेटा। इसमें क्या होता है, जो एल्काइन होता है हमारे पास, आप जानते हो इसका general formula C N H two N minus two, तो ये एल्काइन हमारे पास चेंज होता है साइक्लो एल्कीन के अंदर, क्योंकि साइक्लोएल्कीन का भी जनरल फॉर्मूला हमारा होता है C N H two N minus two. For example C three जब हम बात करते हैं, देखिए बेटा सी थ्री कितना हो जाएगा, एच फोर हो जाएगा हमारे पास, C three H four. Structure क्या बनेगा एल्काइन के केस में, C H three C triple bond C H. तो क्या बन गया हमारे पास ये प्रोप वन आइन या फिर प्रोपाइन। और इसी को हम साइक्लिक में लेते हैं three carbons and with one double bond इस टाइप से। तो देखिए यहां पे हमारे पास क्या है, सी एच टू सी, और देखिए इनके बीच में डबल बॉन्ड वन टू थ्री और एक एच, वन टू थ्री और एक ये एच। तो टोटल हाइड्रोजन कितने हो गए, टू और टू फोर। तो ये हमारे पास कहलाएगा साइक्लोप्रोपीन। ठीक है बेटा, साइक्लोप्रोपीन। तो इस टाइप से बेटा हमारे पास ये हमारे पास होते हैं इनके टोटल आइसोमेरिज्म। और जब हम बात करते हैं तो ये सिर्फ शो करता है स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, इसके अंदर ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म टेक प्लेस नहीं करती लीनियर के अंदर, याद रखना बेटा। तो linear molecule, linear molecule of alkyne do not show geometrical isomerism. ठीक है बेटा, ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म नहीं शो करता। चलिए अब इसके बाद हम शुरू करते हैं इसकी प्रिपरेशंस के बारे में। तो प्रिपरेशंस की बात करते हैं। तो according to NCERT there are only two methods for the preparation of alkynes. ठीक है बेटा, there are only two methods of alkynes की प्रिपरेशन, जिसमें सबसे पहला है by the action of water on calcium carbide. Calcium carbides, calcium carbide क्या होता है हमारे पास, C A C two, this is called calcium carbide. ठीक है बेटा, जब हम कैल्शियम कार्बाइड को वाटर के साथ ट्रीट करते हैं, ट्रीटेड विद वाटर, ठीक है बेटा, या हाइड्रोलिसिस करते हैं, तो हमारे पास बनता क्या है, C H triple bond C H, यानी इथाइन की फॉर्मेशन होती है।
और साइड बाय साइड हमारे बनता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब ये कैल्शियम कार्बाइड बनता कैसे है बेटा? देखिए, जब हम स्टार्टिंग में कैल्शियम कार्बोनेट लेते हैं बेटा, इसको हम हीट करते हैं, it will break into calcium oxide and CO2 gas. तो बेटा ये रिएक्शंस क्या होते हैं, रिवर्सिबल होते हैं, जल्दी जल्दी रिएक्ट कर लेते हैं। तो हम जैसे calcium carbonate, oh sorry, calcium oxide बनता है, क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है as compare to calcium oxide. तो ये कैल्शियम ऑक्साइड इसके साथ वाटर के, ओ, सी ओ टू के साथ रिएक्ट करके वापस रिएक्शन को रिवर्सिबल बना देता है। तो इसको क्या करते हैं हम, जल्दी से जल्दी किसके साथ रिएक्ट करते हैं बेटा, कार्बन के साथ। और ये जो होती है बेटा, कार्बन की बात करते हैं तो ये प्योर एल कार्बन के साथ करते हैं, और that is हमारे पास कॉक होता है बेटा। And this reaction is carried out in electric furnace के अंदर, जिसमें ग्रेफाइट की रोड हम लेते हैं बेटा, ठीक है बेटा, ग्रेफाइट की रोड्स होती है। तब जाके हमारे पास बनता है calcium carbide, C A C O two plus carbon monoxide. And this reactions are taking at very high temperature. This reaction is 2270 and this also 2270 Kelvin temperature पे, तब जाके हमारा ये फॉर्मेशन होती है बेटा, ठीक है। नेक्स्ट है सेकंड, हाँ जी बेटा, जब हम सेकेंड रिएक्शन की बात करते हैं तो ये हमारे पास होता है from alcoholic KOH dehydrohalogenation of di halo alkanes, ठीक है बेटा, डाई हेलो एल्केन्स। जब हम C H two single bond C H two vicinal dihalides, जब इसको ट्रीट करते हैं बेटा अल्कोहलिक केओएच के साथ, किसके साथ, अल्कोहलिक केओएच, तो आप जानते हैं बेटा यहां से अल्फा कार्बन से, मैंने आपको पहले बताया था एल्कीन्स के अंदर, अल्फा कार्बन से आपका हैलोजन जाता है और बीटा कार्बन से क्या चला जाता है इसके अंदर से, हाइड्रोजन, ठीक है बेटा। तो इसमें एक कार्बन से हाइड्रोजन, जैसे फॉर एग्जांपल यहां से हाइड्रोजन, तो यहां से क्या रिमूव हो जाता है, halogen, and leads of formation of alkene, ठीक है बेटा, ये एल्कीन बन जाता है हमारे पास। तो ये हमारे पास बन गया वन ब्रोमो Ethene. Again treated with alcoholic KOH. किसके साथ ट्रीट करते हैं? अल्कोहलिक KOH के साथ ट्रीट करते हैं in the presence of NaNH2 के साथ। ठीक है बेटा, किसके प्रेजेंस में? NaNH2। तो ये हमारे पास स्ट्रॉन्ग बेस होता है, इसे सेकंड स्टेप में यूज करते हैं जिससे हमारी जो एल्कीन की जो प्रोडक्ट बने वो बेटर प्रोडक्ट बने। ठीक है बेटा, तो then it will leads to formation of again alpha carbon से हेलोजन एंड बीटा कार्बन से हाइड्रोजन रिमूव होता है and leads to formation of triple bond. तो हमारे पास क्या बनाइए? इथाइन। तो this is the preparation of alkyne from dehydrohalogenation with the help of alcoholic KOH। ठीक है बेटा, तो अल्कोहलिक KOH से बना सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास एक और मेथड है जो हमारे, हमने पहले भी करा था पिछले चैप्टर, पिछले टॉपिक में, C H B R B R, यानी रिडक्शन विद जिंक जब हम बात करते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं, रिमूव कर देते हैं डीहेलोजिनेशन, मतलब रिमूवल ऑफ हेलोजन्स। ठीक है बेटा, इसको जब हम ट्रीट करते हैं जिंक के साथ तो रिएक्शन है हमारे पास सिंपल, हम क्या रिमूव कर रहे हैं, हेलोजन्स। तो this reaction is called dehalogenation reaction. ठीक है बेटा, तो जिंक डस्ट के साथ जब ट्रीट करते हैं इसको in the presence of ethanol, oh methanol की प्रेजेंस में, तो जिंक क्या करता है, इन सारे ब्रोमीन्स को एब्जॉर्ब कर लेता है and leads to formation of C S triple bond C H plus two moles of Z N B R two. तो this is the preparation which is mention in NCERT book और यही हमारे सिलेबस में बेटा। नेक्स्ट हमारे पास आती है इसकी physical properties. Physical properties of alkynes. तो सबसे पहले हम बात करते हैं सोल्युबिलिटीज की। सोल्युबिलिटीज की, हाँ जी बेटा, देखिए जब हम सोल्युबिलिटी की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, सोल्युबिलिटी की। तो जो एल्काइंस होते हैं again these are non polar. ठीक है बेटा, तो ये हमारे पास क्या है, नॉन पोलर्स होते हैं। तो that's why non polar होने की वजह से ये क्या होते हैं, इनसॉल्युबल होते हैं। किसके अंदर, इनसॉल्युबल इन वाटर, क्योंकि वाटर क्या है खुद, ये पोलर सॉल्वेंट होता है। ठीक है, और सेकंड ये सॉल्युबल होते हैं किसके अंदर, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में। ठीक है बेटा, तो ये हमारे पास सॉल्युबिलिटी का रीजन आ गया। तो जो हमारे पास एल्काइंस होते हैं बेटा, they are non polar in nature, और since they are non polar in nature, तो आप भी जानते हो बेटा, तो पोलर पोलर में सॉल्युबल होते हैं and non polars are soluble in non polars, that's why they are insoluble in water, क्योंकि वाटर क्या है हमारे पास, पोलर सॉल्वेंट होता है। इसी वजह से ये पानी के अंदर क्या होते हैं, इनसॉल्युबल। सेकेंड थिंग, हाँ जी बेटा, तो इसके बाद हम फिजिकल स्टेट की बात करते हैं। आप भी जानते हो बेटा as the molar mass increases, क्योंकि लोअर मोलर मास होता है उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होती है, और जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होती है तो up to three carbon atom, यानी जब हम बात करते हैं इथाइन, प्रोपाइन और ब्यूटाइन की, तो ये सारे के सारे क्या होता है, क्योंकि इनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, क्योंकि मोलर मास कम है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ये van der Waals force of attraction कम होगा, ये मैं आपको पहले बता चुका हूं। क्योंकि जैसे जैसे बेटा सरफेस एरिया इंक्रीज करता है van der Waals force of attraction भी क्या करती है, इंक्रीज करती है। तो इनका van der Waals force of attraction क्या होता है, वीक होता है, क्योंकि सरफेस एरिया भी कम है, इसी वजह से ये तीनों के तीनों के स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं, गैसियस स्टेट में। तो as it is, as the number of carbon atom increases, जैसे जैसे number of carbon atom increase करते हैं तो ऑटोमेटिकली मोलर मास यानी सरफेस एरिया बढ़ता है, मोलर मास भी बढ़ता है। तो मोलर मास बढ़े तो van der Waals force of attraction भी क्या करेंगे, इंक्रीज। तो, तो हमने ये कहा as the number of carbon atom increases तो आपका सरफेस एरिया इंक्रीज करेगा, और जब सरफेस एरिया इंक्रीज करता है बेटा तो ध्यान से सुनिए, ओके, ऑटोमेटिकली बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट भी, बॉइलिंग पॉइंट भी क्या करता है, इंक्रीज करता है जब आपके number of carbon atom increase करता है, क्योंकि सरफेस एरिया इंक्रीज करे, और जब सरफेस एरिया इंक्रीज करता है तो van der Waals force of attraction भी क्या करेंगे, इंक्रीज होते हैं। और जब ये इंक्रीज करेगा तो ऑटोमेटिकली, अ, फाइव से लेके एट तक ये सारे लिक्विड होते हैं और बॉइलिंग पॉइंट भी क्या कर जाता है, इंक्रीज कर जाता है, और फर्दर ऑन सारे सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है बेटा, अब हम बात करते हैं comparison between ethane, ethene and ethyne. तो Hydrocarbons में, तो Hydrocarbons की जब बात करते हैं बेटा, इनके अंदर बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं, तो यहां पे हमने बॉइलिंग पॉइंट के साथ साथ में इंक्लूड कर लिया सरफेस एरिया के साथ साथ, क्योंकि physical properties again van der Waals force of attraction, तो van der Waals force of attraction किसके ऊपर है, boiling point. Automatically boiling point भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा as the surface area increases. जब हम इथेन की बात करते हैं, इथीन की बात करते हैं और इथाइन की बात करते हैं, तो इन तीनों में से सबसे ज्यादा जो हम बात करते हैं बॉइलिंग पॉइंट किसका होता है, इथाइन का। सबसे ज्यादा किसका होता है, इथाइन का। इसका बॉइलिंग पॉइंट 190 हमारे पास आता है। ठीक है बेटा, क्योंकि ये क्या होते हैं, क्लोजली पैक्ड होते हैं, लीनियर होते हैं एंड क्लोजली पैक्ड होते हैं। कैसे होते हैं, लीनियर and closely packed structure होता है। इसी वजह से इनका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता है। उसके बाद हमारा किसका होता है, एल्कीन्स का, यानी इथेन्स का। 184 पिको, जब हम बात करते हैं 184 केल्विन, ठीक है बेटा, इसका 190 केल्विन, और इथीन का इन तीनों में से सबसे कम होता है 170 केल्विन, ठीक है बेटा, ये 170 केल्विन। तो ये हमारे पास बॉइलिंग पॉइंट अरेंजमेंट है ऑन द बेसिस ऑफ जब हम बात करते हैं इथेन, इथीन एंड इथाइन। तो सबसे पहले सबसे ज़्यादा होता है इथाइन का, फिर हमारे पास इथेन का, और सबसे कम होता है इथीन का। तो ये हमारे पास बॉइलिंग पॉइंट ऑर्डर है, ठीक है बेटा। इथाइन का सबसे ज़्यादा क्यों होता है, एक तो लीनियर स्ट्रक्चर होता है और दूसरा कैसा होता है, क्लोजली पैक्ड स्ट्रक्चर होता है। That's why it has higher boiling point. अब इनकी Chemical Properties पढ़ते हैं, इनसे हम क्या-क्या बना सकते हैं बच्चे। Chemical Properties, सबसे पहला again hydrogenation. As you all know that hydrogenation में क्या होता है बेटा, addition of hydrogen in the presence of nickel catalyst. जब हम हाइड्रोजन ऐड करते हैं C H triple bond C H plus H two in the presence of nickel platinum platinum catalyst, it will lead to the formation of double bond C H two double bond C H two. Again जब हम एच टू ऐड करते हैं in the presence of nickel catalyst तो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है, and this process is called hydrogenation, यानी addition of hydrogen in the presence of nickel catalyst, high temperature. Second halogenation, यानी एडिशन ऑफ हैलोजन। सेम बेटा जैसे हाइड्रोजिनेशन होते हैं सेम हैलोजिनेशन होती है हमारे पास। जब इसमें हम क्लोरीन ऐड करते हैं या ब्रोमीन ऐड करते हैं, आइदर क्लोरीन और bromine in the presence of C C L four, तो C H double bond C H, same as it is chlorine add होता है। अगेन इसकी क्लोरिनेशन करा दीजिए in the presence of C C L four, तो डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है ये, ठीक है बेटा। ये हमारे पास इथाइन वन टू डाइक्लोरो इथीन, और लास्ट में क्या बनेगा, one one two two tetra chloro ethane, ठीक है बेटा, same as it is. Third one Addition of H B R. देखिए बेटा, जब हम एडिशन ऑफ एच बी आर की बात करते हैं तो सिमेट्रिकल है, तो आप लोग किसी पे भी अटैच करा दीजिए, एक पे एच और एक पे बी आर, तो क्या बन जाएगा C H two C H B R, but double bond आएगा। अब जब इसमें आप एच बी आर अटैक करोगे तो ये फॉलो करता है आपका मार्कोनिकोव, ठीक है बेटा, मार्कोनिकोव रूल्स। If यहां पे हम इसके अंदर परऑक्साइड रख लेते हैं, क्या रख लेते हैं, परऑक्साइड, तो ये फॉलो करेगा एंटी मार्कोनिकोव रूल। ये तो हमने पिछली वीडियो में ही पढ़ा था, लास्ट वीडियो आपने नहीं देखी बेटा एक बार दे जरूर देखना, इसमें मार्कोनिक और एंटी मार्कोनिक। मार्कोनिक के अंदर जब हम बात करते हैं, शॉर्ट में मैं आपको बताता हूं मार्कोनिक के अंदर होता क्या है। तो जब ये एच बी आर टूटता है, इसका नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पे अटैच करता है, डबल बॉन्डेड कार्बन पे जिस पे हाइड्रोजन कम होता है। तो देखिए इन दोनों कार्बन में से जिसमें स्टार मार्क कर रहा हूं, डबल बॉन्डेड है दोनों के दोनों, तो इन दोनों में से हाइड्रोजन किसके पास कम, इसके पास, तो इसके ऊपर क्या अटैच कर जाएगा, बी आर, एक बी आर तो पहले से था, एक बी आर और अटैच कर जाएगा, और ये जो हाइड्रोजन है जिसके पास ज्यादा हाइड्रोजन है वहां चला जाएगा। तो ये इस टाइप से बन जाएगा। एंटी मार्कोनिक में जस्ट उल्टा उल्टा होता है, दोज यानी that double bonded carbon which contain more number of hydrogen, उसके पास आपका नेगेटिव पार्ट चला आता। तो ये बी आर यहां पे single bond C H two B R और हाइड्रोजन इसके पास चला आता है। तो ये हमारे पास मार्कोनिक और एंटी मार्कोनिक है बेटा, ठीक है। सेम इसके अंदर एक और मैं आपको बताता हूं, C H three C triple bond C H, जब हम एच बी आर अटैक कराते हैं, ठीक है, और एक बार यहां पे एंटी मार्कोनिक लगा देते हैं, H B R in the presence of peroxide. देखिए इसमें तो मार्कोनिक लगेगी क्योंकि परऑक्साइड है नहीं। अब इसमें से बी आर ये वाला उस कार्बन पे जाएगा जिसके पास लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन है, डबल या ट्रिपल बॉन्डेड। देखिए ये हमारे पास है, तो इन दोनों में से किसके पास हाइड्रोजन कम है, ऑटोमेटिक इसके पास, तो इसके पास क्या चला जाएगा हमारे पास बी आर, तो सी एच, तो यहाँ पे बी आर, तो ट्रिपल बॉन्ड से ये डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये बन जाएगा सी एच टू, ठीक है बेटा। और इसे जस्ट उल्टा हो जाएगा इस वाले केस में, C H double bond C H and B R, इस टाइप से बना। इसमें कोई डाउट किसी को? अब इसके अंदर जब आप अगेन कराते हो, एच बी आर कराते हो, तो अगेन क्या लग जाएगा हमारे पास, मार्कोनिकोव रूल। तो क्या बनेगा, C H three B R B R and ये सी एच थ्री, ठीक है बेटा। I U P S C name नहीं लिख रहे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लेंथी चली जाएगी इसी वजह से। तो ये हमारे पास होगी बेटा क्या चीज़, addition of H B R. Fourth one, Addition of H two O. ये भी अगेन फॉलो करता है किसको, मार्कोनिकॉफ रूल को। ठीक है बेटा, किसको फॉलो करता है, मार्कोनिकॉफ रूल। तो C H three C triple bond C H, जब इसके अंदर हम वाटर ऐड करते हैं, एच टू ऐड करते हैं in the presence of H positive, तो मैंने आपको बताया था बेटा इसमें हमारे पास थ्री तरह से लिखा आता है, एच टू एच पॉजिटिव या फिर H G S O four H two S O four आता है। ठीक है बेटा, इस टाइप से हमारे पास लिखा आएगा पेपर में, तो समझ जाना आपको क्या ऐड कराना है, आपको एच टू ऐड कराना है। तो वाटर टूट जाता है किसमें, H positive and O H negative. तो नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पे जाएगा जिसके पास लेस नंबर ऑफ क्या होंगे, हाइड्रोजन। तो हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा सी एच थ्री सी, यहाँ पे ओ एच और double bond C H two. ठीक है बेटा, ये हमारे पास बना प्रोपाइन और ये हमारे पास क्या बन गया, prop one ene two ol. और मैंने आपको बताया था जब हमने आइसोमेरिज्म की थी तो हमारे पास जब भी इनोल बनता है तो ये कंपाउंड खुद को स्टेबलाइज करने के लिए किस में जाता है, कीटो में चला जाता है। तो इसीलिए इसके अंदर टेक प्लेस करती है कीटो इनोल टोटोमेरिज्म। ठीक है बेटा, कौन सी मेरिज्म, कीटो इनोल टोटोमेरिज्म। ये चीज मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। प्लीज बेटा, तो जो आपने पिछली वीडियो हमारी नहीं देखी है तो पिछली वीडियो जरूर देखना, जिसमें मैंने आप लोगों को बता रखा है कीटो इनोल टोटोमेरिज्म के बारे में। ठीक है, तो प्लीज पिछले वाली वीडियो जरूर देखना, तो उसमें हमने कीटो इनोल टोटोमेरिज्म के बारे में बहुत अच्छी तरह से बता लग-, बता रखा है आप लोगों को। तो यदि फिर भी ना हो तो देखिए एक बार मैं बता देता हूँ, ये हमने लास्ट वीडियोस में कर रखा है टोटोमेरिज्म। जब भी किसी कंपाउंड के अंदर इनोल होता है तो वो कीटो ग्रुप में चेंज करता है, सी डबल बॉन्ड ओ। और इसमें हमने क्या बताया था कि जब भी कंपाउंड के बीच में जिस कार्बन से डबल बॉन्ड होता है, डबल बॉन्डेड कार्बन और उस पर ओ एच होता है, तो ये डबल बॉन्ड ट्रांसफर हो जाता है कार्बन एंड ऑक्सीजन के बीच में, and this hydrogen which is connect to carbon atom, ये ट्रांसफर हो जाता है किसके ऊपर, डबल बॉन्डेड कार्बन पे। ये हमने पहले भी करा था टोटोमेरिज्म के अंदर, जब हमने टाइप्स ऑफ आइसोमेरिज्म स्टडी की थी। ठीक है बेटा, क्योंकि मैंने आपको बताया था वीडियोस के अंदर, लास्ट वीडियो में हमारे पास कितने टाइप की आइसोमेरिज्म होती है। देखिए आइसोमेरिज्म जब हमने टॉपिक करा था मैंने आपको बताया था हमारे पास तीन टाइप की जब हम बात करते हैं आइसोमेरिज्म्स होती है, chain isomerism, position, functional metamerism, tautomerism and ring chain isomerism. और इसमें कंफर्मेशंस होती है हमारे पास, Newman projection, Seahorse projection and Fischer projections. और स्टीरियो आइसोमेरिज्म ये हमारी वीडियोस में है हमारे पास, geometrical isomerism, cis and trans isomerism and optical isomerism. और जब हम बात करते हैं ज्योमेट्रिकल में हमने आर और एस भी पढ़ी थी और ई और जेड नोटेशन भी पढ़ी थी, तो ये हमारे पास है। तो देखिए वापस आते हैं अपने टॉपिक पे।
तो ये जो डबल बॉन्ड है ये शिफ्ट हो जाता है कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, और ये हाइड्रोजन शिफ्ट हो जाएगा इसके ऊपर। तो इस टाइप से ये कंपाउंड हमारा बन जाएगा C H three C double bond O C H three. तो ये आपके पास बन गया प्रोपेनॉन, और ये आपका क्वाइट स्टेबल प्रोडक्ट है एज कंपेयर टू इथेनॉल से बेटा, ठीक है। तो जब भी पेपर में आएगा तो आपको इस टाइप से जरूर बनाना है, और ये इलेवेंथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है and twelfth as well as reaction, ठीक है। तो इसी के साथ बेटा हम बात करते हैं, तो ये हमारी जो केमिकल रिएक्शन होती है एल्काइन की वो फिनिश होती है। बस इसमें एक और हमारे पास बचा है, और वो रिएक्शन हम प्रिपरेशन ऑफ बेंजीन में भी पढ़ सकते हैं, that is called cyclic polymerization. ठीक है बेटा, क्या कहलाते हैं? Cyclic polymerization. देखिए जब हम साइक्लिक पॉलीमराइजेशन की बात करते हैं तो होता क्या बेटा, इथीन यानी C H triple bond C H, sorry ethyne, C H triple bond C H, ethyne. जब हम इस इथाइन को पास करते हैं बेटा, या इथाइन गैस को पास थ्रू करते हैं रेड हॉट आयरन ट्यूब से, किससे? रेड हॉट आयरन ट्यूब से एट 773 केल्विन टेम्परेचर, ठीक बेटा, 773 केल्विन टेम्परेचर पे, तो ये जो मॉलिक्यूल होता है इथाइन के थ्री मॉलिक्यूल्स आपस में कंबाइन करके lead to the formation of benzene. ये हमारी बेंजीन की क्या करती है, फॉर्मेशन कर लेती है। तो जब हमारे पास इथाइन मॉलिक्यूल होता है C H triple bond C H C H triple bond C H C H triple bond C H, तो जैसे ही रेड हॉट आयरन ट्यूब से पास करते हैं तो ये डबल बॉन्ड इस ट्रिपल बॉन्ड टूट के डबल बॉन्ड में चलाता है और ये सिंगल बॉन्ड इनके बीच में आता है, ऐसे ये ट्रांसफर कर जाता है और ये वाला भी। तो इस टाइप से आपका क्या बन जाता है, ये बेंजीन की फॉर्मेशन करता है। देखिए सी एच यहाँ पे डबल बॉन्ड और ये सिंगल बॉन्ड आ गया इनके बीच में, next double bond C H C H यहाँ पे था, और जैसे ये ट्रिपल बॉन्ड इनके बीच में आया तो सिंगल बॉन्ड आया सी एच, और देखिए ये डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड से डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हुआ सी एच, और ये सिंगल बॉन्ड इनके बीच में आ गया। तो ये क्या बन गया हमारे पास, बेंजीन, जिसमें अल्टरनेटिवली डबल बॉन्ड या हमारे पास क्या होते हैं, ट्रिपल बॉन्ड होते हैं। और एनसीईआरटी ने अलग से हमें शो कर रखा है एसिडिक नेचर ऑफ एल्काइंस, जो हमने पहले ही पढ़ चुके हैं टाइप्स के अंदर, ठीक है बेटा। ये वाला एसिडिक नेचर क्यों शो करता है, ये वाला topic, why the alkynes are acidic nature. और आप भी जानते हो टर्मिनल एल्काइंस क्या होता है हमारे पास, ज़्यादा एसिडिक होते हैं ड्यू टू एस करेक्टर, ठीक है बेटा, as they have higher S character.
ठीक है, तो एक रिएक्शन कर लेते हैं on the basis of acidic character. Twelfth में आएगी काम ये आपके। एक्शन विद सोडा लाइम, ठीक है बेटा, soda amide, sorry soda amide यानी N A N H two. जब C H triple bond C H को इसके साथ ट्रीट करते हैं सोडा एमाइड के साथ बेटा, तो अगेन ये यहाँ से क्या रिलीज करता है, हाइड्रोजन रिलीज करता है। सेम यहाँ से भी क्या कर देता है, हाइड्रोजन रिलीज करता है। तो हमारे पास क्या बनता है, सी ट्रिपल बॉन्ड सी, और दोनों तरफ क्या लग जाता है, सोडियम, और साथ में रिलीज होती है हमारी कौन सी गैस, अमोनिया, एन एच थ्री। ठीक है बेटा, क्या क्या निकल जाती है, अमोनिया। तो ये हमारे पास है एसिडिक कैरेक्टर के बेसिस पे आप रिएक्शन बता सकते हो किसकी, एल्काइंस की। ठीक है बेटा, तो इस टाइप से आप एल्काइंस की बता सकते हो। तो नेक्स्ट हमारे पास आता है how can you, देखिए नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे, आज थोड़ा सी बड़ी हो जाएगी। तो डिस्टिंग्विश टेस्ट करते हैं हम, distinguish test between alkane, alkene and alkyne. ठीक है बेटा, कि आप एल्केन, एल्कीन और एल्काइन को कैसे सेपरेट कर सकते हो। देखिए बेटा, जब हम बात करते हैं एल्केन, एल्कीन और एल्काइंस को, तो जब हम बात करते हैं बेटा, तो जो हमारे पास क्या एल्कीन होता है, ये सॉरी एल्काइन की बात करते हैं, मैं हमेशा एल्कीन बोलता हूं इसको गलती से। जब हम एल्काइन की बात करते हैं, एल्काइन में हम लेते हैं C H triple bond C H, ठीक है बेटा, यानी इथाइन। जब हम इथाइन को ट्रीट करते हैं टोलेंस टेस्ट के साथ, यानी टोलेंस रिएजेंट, किसके साथ, टोलेंस रिएजेंट के साथ। टोलेंस रिएजेंट एक्चुअली में हमारे पास क्या होता है बेटा, this is silver ammoniacal nitrate solution, जो हमारे पास ट्वेल्थ में भी यूज होगा, और ट्वेल्थ में हम इसको ट्रीट करते हैं बेटा एल्डिहाइड एंड कीटोन्स के डिस्टिंग्विश टेस्ट के लिए। ठीक है बेटा, फॉर्मूला होता है A G N S three whole twice whole two positive charge and O H negative. जब इसको टोलेंस टेस्ट के साथ रिएक्ट करते हैं बेटा, तो हमारे पास व्हाइट प्रेसिपिटेट बनता है, किसका, A G C triple bond C A G, तो ये व्हाइट पीपीटी बन जाते हैं हमारे पास। This shows the presence of, या फिर हम कह सकते हैं डिस्टिंग्विश टेस्ट को यूज कर सकते हैं इथाइन का, साथ में हमारे पास बनता है water molecule and liberation of ammonia gas, तो ये व्हाइट पीपीटी फॉर्मेशन होती है बेटा। ठीक है, तो इस टाइप से आप क्या कर सकते हो, डिस्टिंग्विश कर सकते हो बिटवीन इथीन, एल्केन एंड Alkynes के बीच में और एल्कीन एंड Alkynes के बीच में। ठीक है बेटा, तो सिंपल हम बात करते हैं। ये हमारे पास डिस्टिंग्विश टेस्ट है, ट्वेल्थ में इससे इतना ही आता, इलेवेंथ में इतना ही आता है, इससे ज़्यादा नहीं आता। तो वीडियो को यहीं वाइंड अप करते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। तो समझ में आया बेटा तो सब्सक्राइब कीजिए, और इसमें कोई भी डाउट आपको आता है वीडियो में तो मेरे को व्हाट्सएप जरूर करना। My number is nine eight seven one nine four five three two one. Thank you, have a nice day.